आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel में। आज मैं आपको SparkOS का रिव्यू देने वाला हूं। इस वीडियो पे हम आगे बढ़ेंगे, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन आइकन को जरूर क्लिक करें, क्योंकि बिना ऑल नोटिफिकेशन आइकन को क्लिक किए हुए आपके पास नोटिफिकेशन नहीं जाएगा जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा। तो प्लीज इसे जरूर क्लिक करें। अब मैं आपको वीडियो पे ले चलता हूं। सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ SparkOS लिखा हुआ है, Android 12.1 है, 5 अप्रैल 2022 का सिक्योरिटी पैच है, SparkOS वर्जन है 12.2, ऑफिशियल है mido के लिए, मेंटेनर का नाम है राशिद अली कौस्तर और 4.9 का कर्नल दिया गया है हमें, सी लिनक्स स्टेटस इन्फोर्सिंग है और बिल्ड डेट जो है अभी हम चेक कर लेते हैं, बिल्ड डेट है 8 अप्रैल का। ये इसका डिफॉल्ट वॉलपेपर है। लेफ्ट साइड पे आपको कोई गूगल पेज नहीं मिलेगा क्योंकि ये वनीला रोम है और मैंने सबसे छोटा साइज का जी ऐप फ्लैश किया है और वो जी ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। राइट साइड पे जो आप ऐप इंस्टॉल करेंगे वो आएगा। स्वाइप डाउन करके देखें तो ये इसका क्विक टाइल्स है जो एज यूजुअल एंड्रॉइड 10 पे आता है, सॉरी एंड्रॉइड 12 पे आता है। एडिट पे जाके अपनी जरूरत के हिसाब से और बढ़ा लीजिएगा। इसके बाद स्वाइप अप करके दिखाऊं तो सबसे छोटा जी ऐप मैंने फ्लैश किया है और आप चाहें तो अपनी जरूरत के हिसाब से कोई भी जी ऐप फ्लैश कर सकते हैं। सब चीज का लिंक वीडियो पे अवेलेबल है। बात करते हैं, AOSP dialer है, कॉल रिकॉर्डिंग मिल रहा है, प्ले स्टोर सर्टिफाइड है, गैलरी बेसिक वाला दिया गया है। जी कैम आपको 8.1 अगर आप यूज करेंगे मेरे वीडियो डिस्क्रिप्शन लिंक से तो आपको 4K 60 FPS मिल जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है जी कैम पे। इसके अलावा स्लो मोशन भी काम कर रहा है। प्ले स्टोर सर्टिफाइड है। गूगल फोटोज ऐप पे आपको अनलिमिटेड स्टोरेज देखने को तो नहीं मिला है और फोटो इरेजर अगर आपको गूगल फोटोज वाला चाहिए तो डिस्क्रिप्शन पे दिया हूं, उससे आप गूगल फोटोज ऐप लोड करेंगे तो मैजिक इरेजर आपको मिल जाएगा। अब बात करते हैं इस पे मी पोर्टिंग ऐप आराम से चल रहा है, यानी कि मी कैलेंडर, मी गैलरी और मी वीडियो ऐप सब कुछ काम करता हुआ आपको मिल जाएगा। अब चलते हैं फोन के सेटिंग्स पे। सेटिंग पे सबसे पहले आपको यहाँ कुछ बताने लायक नहीं है। नेटवर्क कनेक्टेड ऐप में डायरेक्ट ऐप के अंदर मैं ले चलता हूँ डिफॉल्ट लॉन्चर जो है आपको देख लीजिएगा क्योंकि स्टेप है। इसके अलावा यहाँ से बाहर चलते हैं, गेमिंग सेटिंग दिया गया है, गेम अच्छे से काम कर रहा है, कोई लैग, हैंग, हीटिंग और बैटरी ड्रॉप ऐसा देखने को नहीं मिला है। और दी बेस्ट आप ROG phone से कंपेयर नहीं कर सकते, Redmi Note 4 के हिसाब से अच्छा वेल एंड गुड गेमिंग हो रहा है, तो आप संतुष्ट रहिए। आगे चलते हैं, यहाँ से बाहर फायरवर्क नाम से इसका खुद का कंट्रोल पैनल है। इस पे आप देख सकते हैं कैटेगरी बना हुआ है, theme, lock screen, status bar, gesture, miscellaneous, power menu, तो सब सेटिंग आपको दे दिया है कस्टमाइज करने के लिए। जो जो आपको कस्टमाइज करना है आप कर लीजिएगा। इससे बाहर चलते हैं, नोटिफिकेशन, बैटरी, डायरेक्ट बैटरी पे लेके चलो तो बैटरी बैकअप काफी अच्छा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया है क्योंकि मेरे फोन का बैटरी काफी अच्छा है।
और मुझे यूज फोन अच्छे से करना आता है, इसलिए मुझे मालूम है कि बैटरी बैकअप को 24 घंटा आराम से कैसे चलाते हैं, है ना। तो मेरे पास कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद स्टोरेज पे चलते हैं। स्टोरेज में सिस्टम आपको दिख रहा है कम कंज्यूम किया है, बट अगेन मैं आपको रिमाइंड कर दूं, टोटल जीबी आप ध्यान दीजिएगा जो भी आप फोन खरीदते हैं, जैसे कि यहाँ पर 59 जीबी 64 में से 59 माइनस करेंगे तो कितना, जो 5 जीबी का गैप है वो 5 जीबी आप यहाँ जोड़ लीजिए, 5 3 8, 8.4 जीबी का ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगर यहाँ पर आपको छोटा करके यहाँ पर कम दिखा रहा है कंपनी, यही होता है। कहीं पर यहाँ पर आपको पूरा फुल साइज दिखाएगा तो यहाँ पर इसका साइज ज्यादा दिखाएगा। तो ये साइज वाइज के पीछे मत भागा कीजिए, मैं पहले भी आपको बता चुका हूं। इसके बाद स्टोरेज हो गया, साउंड एंड डिस्प्ले सब कुछ अच्छे से काम कर रहा है। एसेबिलिटी में जो बेसिक जो सेटिंग्स आपको मिलता है, यानी कि फॉन्ट साइज छोटा बड़ा करना है, screen ratio, lock screen setting वगैरह, कैप्शन, ये सब कुछ मिल रहा है। सिक्योरिटी की बात करें तो इसमें आपको फेस अनलॉक मिल जा रहा है, फोन का रोम नॉट इनक्रिप्टेड है तो फॉर्मेट डेटा आपको रिकवरी पे नहीं करना पड़ेगा, आपका डेटा सुरक्षित रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद प्राइवेसी, लोकेशन, सेफ्टी कुछ नहीं है बताने लायक, गूगल्स कुछ नहीं, डायरेक्ट सिस्टम्स पे चलते हैं। यहाँ पर आपको कोई सिस्टम अपडेटर देखने को नहीं मिल रहा है, तो कोई बड़ी बात नहीं है, ऑफिशियल रोम है, इसका नया अपडेट आते ही रहेगा। अब मैं आपको एक बार और अबाउट बता देता हूं। Android 12.1 है, 5 अप्रैल 2022 का सिक्योरिटी पैच है। इसके बाद SparkOS 12.2 है, ऑफिशियल है, mido के लिए है। SparkOS का आपको वनीला और जीएफ दोनों वेरिएंट मिलता है। आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आपको जो यूज करना है आप वो यूज कीजिए। मेंटेनर का नाम है राशिद अली कौसर, कर्नल 4.9 है, सिलिनिक्स स्टेटस इन्फोर्सिंग है और बिल्ड डेट जो है वो है 8 अप्रैल का। इस वीडियो को हम एंड करेंगे। अब हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो पे, तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करें। Thank you, have a nice day.